हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कुरकुरा नाश्ता। तो अक्सर ज़्यादा बनाया जाता है क्योंकि अभी तो मटर का सीज़न है, तो इस टाइम अगर इसे बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा।
सर्दियों में
तो चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ लिया है एक कप हरी मटर और एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें हम मटर को डाल देंगे। आप जैसे ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो मटर की क्वांटिटी जो है ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ मैं थोड़ा सा लहसुन ली हूँ और थोड़ा सा ही अदरक ली हूँ। आप चाहे तो हरी मिर्ची भी ले सकते हैं। अब मैं इसे बारीक पीस लेती हूँ। तो यहाँ मैंने कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने करी पत्ता डाल दिया है और ये एक चम्मच है बेसन। तो इसे हम भून लेते हैं, एक अच्छी खुशबू आने तक बेसन को भून लिया है मैंने। देखिए अब हम इसमें जो हमने मटर और लहसुन अदरक पीसा था तो वो भी इसमें डाल देंगे। तो देखिए ये थोड़ा मैंने दरदरा ही पीसा है, तभी इसका टेस्ट अच्छा लगेगा खाने में। अब हम इसमें डाल दिए हैं आधा चम्मच से कम हल्दी पाउडर, स्वाद के हिसाब से लाल मिर्ची पाउडर, आप अपने स्वाद के हिसाब से डालें। थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें गरम मसाला पाउडर। मसाले इसमें कुछ ज़्यादा नहीं जाते हैं और नाश्ता बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। स्वाद के हिसाब से नमक इसमें मैंने डाल दिया है और इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक अभी हमें आगे और भी ज़रूरत है, तो थोड़ा कम ही डालें इसमें नमक अपने हिसाब से। और ये फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया, इसे भी मैंने डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से इसे मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक इसे स्लो आंच पे अच्छे से भून लेना है। तो बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है ये नाश्ता। तो ये भुन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसे रख दूँगी ठंडा होने के लिए। तो अब हम इसका आटा तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक कप मैदा, आप चाहें तो गेहूं के आटे से ही बना सकते हैं। और इसमें डाल दिया मैंने आधा चम्मच नमक और ये आधा चम्मच अजवाइन। तो इसे हाथों से मसल के ही डालना है इसमें। अब इसमें डालेंगे हम दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल। ये मोइन के लिए है, इससे बहुत ही खस्ता बनेगा नाश्ता। तो इसे हाथों से मसल मसल के अच्छे से मिक्स करना है कि जब हम इसे हाथों से इसे दबा के देखें तो ये बंध जाए एकदम, जैसे लड्डू बनाते हैं। देखिए इसी तरीके से। तो ये मोयन तैयार है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मैं और इसका आटा रेडी कर लेती हूँ।
तो बहुत ही खस्ता बनेगा हमारा ये नाश्ता। तो देखिए इसी तरीके से हमें इसे गूँथ के रेडी करना है। तो देखिए मैंने गूँथ के रेडी कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा मैं तेल लगा के और इसे अच्छे से मसल के और रख दूँगी दस मिनट के लिए कि आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए ये ठंडा हो चुका है और मैं इसे छोटे-छोटे लड्डुओं की तरह इस तरीके से बना के रख लूँगी कि जब हम नाश्ता बनाएं तो हमें आसानी हो। तो इसी तरीके से मैं सारा रेडी कर ली हूँ और बहुत ही आसान है। एक बार अगर आप बनाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे ये नाश्ता। तो अब हम बनाना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ मैंने इस तरीके से लोइयाँ काट के रख ली हूँ, छोटे-छोटे पेड़े। अब मैं इसे तो देखिए इसी तरीके से ये नाश्ता बनेगा और यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है। और ज़रूर से एक बार इसे इसी तरीके से ट्राई करें। इतना खस्ता kachori आप बना के रेडी करेंगे कि दुकान का लाना भूल जाएंगे जब आप इस तरीके से घर पे बनाएंगे। तो इसी तरीके से ज़रूर से बनाएं और हमारी रेसिपी आप लोग को कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताना। तो हम ऐसे ही आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लाते रहेंगे और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल पे जो न्यू हो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए इसी तरीके से मैं बना रही हूँ और आप लोग देखते जाइए और इसी तरीके से इस बार ज़रूर बनाइए। तो ऐसे दबा देना है। आप चाहें तो जो थोड़ा बहुत निकल रहा है आटा उसे निकाल भी सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं निकाला है। इसी तरीके से इसे दबा दिया है और अच्छे से इसे देखिए इसी तरीके से करना है। अब मैं इसी तरीके से बनाते जाऊंगी और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें किस तरीके से ये फ्राई भी करना है, क्योंकि मेन बात जो रहती है फ्राई करने की टाइम ही रहती है, तभी आप लोग की खस्ता kachori नहीं बनती है। तो इसी तरीके से मैं सारा रेडी कर ली हूँ। देखिए सारा मैं रेडी कर ली हूँ। अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए तेल मैंने रख दिया है कढ़ाई में और तेल हल्का गुनगुना सा ही है। देखिए मैंने इसमें kachori डाला फ्राई करने के लिए तो उसमें थोड़ा बहुत कुछ भी नहीं दिख रहा है बबल्स। तो इसी तरीके का तेल चाहिए, तभी अच्छा और खस्ता बनके रेडी होगा ये kachori. और अगर गरम तेल में आप डालेंगे तो फिर आपकी kachori अच्छी बनके रेडी नहीं होगी। तो इसलिए हमेशा ये ध्यान में रखें कि हमें गरम तेल ज़्यादा नहीं चाहिए। तो छः से सात मिनट बाद देखिए मैंने इसकी साइड चेंज की है और इस तरीके का कलर आया है। तो अभी मैं इसे फ्राई करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए तकरीबन हमें लगा है 10 से 15 मिनट इसमें एक अच्छा कलर आने तक, और ये एकदम लो फ्लेम पर ही फ्राई होके रेडी हुआ है। देखिए बहुत ही प्यारा कलर इसका आया है। तो इसी तरीके से मैं सारा बना के रेडी कर लेती हूँ और उसके बाद मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पे वीडियो की स्पीड है तो आपको लग रहा होगा कि ज़्यादा तेल गरम है, तो मैंने वीडियो की स्पीड थोड़ी बढ़ा दी थी। तो देखिए अब मैं यहाँ सर्व करके आपको दिखाती हूँ कि कितना खस्ता और कुरकुरा ये हमारी kachori recipe बनके रेडी हुई है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।